हम हम लोग को कोई नहीं छेड़ेगा लेकिन कॉलेज की लड़कियों पे अंदर डाले तनी इतना अंदर डालना है कितना बाहर रखना है।
सब लोग कमेंट मारेगा। हाँ। बिहार के राज्य के लोग आप उस लफुआ को फॉलो करेंगे।
शब्दों में अगर बात करते हैं।
इस लेवल पे आके तो नहीं खान सर पढ़ाते हैं जिस लेवल पे ये अपना एनआईटी इंजीनियर बोल रहे हैं।
हाँ।
आनंद किए इसको
मानसिक बलात्कार किया है उन्होंने।
हाँ।
मानसिक बलात्कार है इसको दो शब्द नहीं बोल सकते हैं।
हम कपड़े के पीछे नंगे हैं तो क्या नीतीश जी के कहने पे अब रोड पे नंगा चले हम?
हाँ।
हाँ ये महिलाओं पे इस तरह की भाषा ये दो शब्द
हाँ? क्या बात कर रहे हो? दो शब्द बोल दिए।
क्यों नहीं कह सकती कि आप बिहार से आप क्यों शर्माएगा आप लोगों को?
आप हम लोग जब हमारे आप तो शर्माएंगे।
महिला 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 अकेले बच्चा पैदा करती है उसमें आप लोगों का कोई रोल नहीं होता है क्या पुरुष लोगों का?
आज हमारे बिहार के मुख्यमंत्री विधानसभा में इतने गंदे शब्दों का संबोधन किए हैं और हम लोग के सामने ऐसे शब्दों का संबोधन करते तो अभी उनके चेहरे पर चप्पल क्या, उनकी हालत ऐसी खराब हो जाती कि उन्हें पता।
हाँ। हाँ। नीतीश कुमार को चप्पल मारिएगा। बिहार में बाहर है नीतीश कुमार है। जी हाँ, यह नारा आप लोग हर चुनाव में सुनते होंगे, लेकिन नीतीश कुमार जो है इस बार महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। वो हर बार की तरह कह रहे हैं कि महिलाओं को हम सशक्त बनाएंगे। किस प्रकार सशक्त बना दिए हैं कि महिला इतना पढ़ ली है बिहार में कि अब बताती है कि बाहर कैसे निकाले, अंदर कैसे निकाले, सेक्स कैसे करे। यह बात जो है बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी विधानसभा और विधान परिषद के अंदर कहते हैं और कि महिला और पुरुष साथ में सुतवे ना करता है। जी आप लोग तो जानवे करते हैं, पत्रकार महोदय को भी सुनाते हैं कि मैं जो कह रहा हूं आप लोग सुन लीजिए, आप लोगों को काम आएगा। जी हाँ, आप लोगों को काम आ रहा है और इन तमाम मुद्दों पे mahila vikas manch के तमाम सदस्य जो है भड़की हुई है और कह रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को माफी मांगना पड़ेगा, नहीं तो हम लोग बैकफुट पे नहीं जाएंगे और उनसे माफी मंगवा करेंगे। तमाम सदस्य हमारे साथ है, वीना मानवी जी भी है, इनसे बातचीत करेंगे। क्या कुछ कहेंगे अगर नीतीश कुमार जी महिलाओं के बारे में बातचीत कर रहे हैं, कह रहे हैं कि हमने उन्हें, हमने महिलाओं को इतना शिक्षित बना दिया है कि वो अब पता कर सकती है, बता सकती है, पहले जो है अंदर गिर जाता था, अब बाहर गिरेगा। इन तमाम मुद्दों पे आप क्या कुछ सोचती हैं?
भाई वो तो यहाँ तक अब उन्हीं से सीखना पड़ेगा कैसे पति पत्नी को सुतना है, कब उठना है, कब बच्चा पैदा करना है, कब नहीं करना है, कितना अंदर डालना है, कितना बाहर रखना है, ये सब नीतीश जी अब यही ज्ञान देंगे हम लोगों को।
हम्म। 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 हम्म।
बाकी तो हम लोग जाहिल थे, हम दो, हमारे दो फैमिली।
हम्म।
अरे सर सुनिए, आपके पास बहुत अच्छे आप पढ़े लिखे इंजीनियर कहलाते हैं, आप इसको कैसे रिप्रेजेंट करते? अब आप हमसे सीखिए। हम बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है लेकिन हमें पता है शब्दों की परिभाषा क्या होती है। आप इसे कहते कि अब जो है आ, हमारा जो जनरेशन है वो कंट्रोल में आ गया है क्योंकि अब युवा पीढ़ी पढ़ लिख गई है, उन्हें फैमिली प्लानिंग का पूरा आइडिया हो चुका है और उन्हें कंजुगल लाइफ बनाते समय क्या क्या प्रिकॉशन यूज करने रहते हैं बच्चों को ये जानकारी हो गई। आप महिला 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 अकेले बच्चा पैदा करती है, उसमें आप लोगों का कोई रोल नहीं होता है क्या पुरुष लोगों का? हाँ, तो काहे नहीं वो बोले, क्यों नहीं बोले कि आजकल का युवा पीढ़ी पढ़ चुका है, लड़कों को पता है कि फैमिली प्लानिंग क्या होती है।
कह तो रही कि महिला, महिलाएं सशक्त हो गई है।
वाई महिला सॉफ्ट टारगेट ले लिए हैं हम लोग को।
बिहार के
हाँ,
नहीं, बिहार के मुखिया
मुखिया है वो, उनको आप ऐसे हाँ
जब
महिला सशक्तिकरण पे बात करते हैं, महिला सशक्तिकरण पे बात कीजिए, महिला के गंदगी पे क्यों आप करते हैं?
बिल्कुल। हम्म।
महिला के स, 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 नहीं नहीं नहीं, Se'x Education वो नहीं कर रहे हैं, चरित्र हनन कर रहे हैं, महिलाओं का मानसिक बलात्कार कर रहे हैं।
Se'x Education को आप महिला की गंदगी बता रहे हैं। हाँ। हाँ। हम्म।
आप उसके पूरे विधानसभा में जहां पूरे बिहार को आप संबोधित करते हैं, पूरी देश देखती है, वहां आप उसके चरित्र की बात करते हैं। उसके आप एक बात बताइए, Se'x Education आज पूरे स्कूल कॉलेजेस में खुला दिया जाता है, क्या इस तरह की भाषा इस्तेमाल करते हैं? क्या आप सीएम है, आप भूल गए, आप भूल गए कि आप बिहार राज्य के सीएम हैं।
लोग कमेंट करेंगे। हाँ।
आप जो बोलेंगे वो पूरे देश के, पूरे बिहार के राज्य के लोग फॉलो करेंगे।
बिल्कुल।
आप उस लफुआ को आप बहुत अच्छा कर रहे हैं जो रोड पे कमेंट करता है। क्यों? जब आप ऐसी भाषा का इस्तेमाल करते हैं, आप उसको कैसे रोकेंगे?
बिहार के मुख्यमंत्री लफुआ लफुआ के साथ है क्या?
यही कर रहे हैं वो, इस तरह की भाषा वही लोग करता है।
हाँ।
इस तरह की भाषा का कैसे उपयोग कर दिए?
तो ऐसा नहीं करते हैं।
आप ये नहीं देखे कि आप उस पूरे भाषा में जिस विधानसभा में महिलाएं भी बैठी हुई थी, उन महिलाओं पे लगता है कैसी महिला है आप, उठ के तुरंत खड़ी हो जाती, बोलती सर ऐसी भाषा का उपयोग ना करें।
प्रणाम।
उससे बोलते हैं महिला सशक्तिकरण। ये महिला कि वो पुरुष आपकी चरित्र हनन कर रहा है, आप बैठ के हैं, हैं कर रही हैं। छे, वैसी नेता होना बेकार है।
आप चरित्र हन, आप चरित्र हनन की बात कर रहे हैं, लोग कहेंगे कि यही बात अगर आप इंग्लिश में बोल देंगे तो बहुत बढ़िया, और वो
भाई
अरे भाई वही तो
हाँ।
कैसी भाषा बोल रहे हैं आप, सुतना उठना ये भाषा होता है।
समझा रहे हैं, सुतना उठना
जब हमारे बिहार के मुख्यमंत्री ही ऐसे शब्दों का संबोधन करेंगे तो पहले हम लोग बिहार को बहुत फक्र से कहीं जाते थे, अदर कंट्री में कहीं भी जाते थे तो बोलते थे हम लोग बिहार से हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और बिहार की कई ऐसी थी सुंदर सुंदर परिभाषाएं थी जो हम लोग को बताया भी जाता था और हम लोग भी बताते थे।
अब क्यों नहीं कह सकती कि आप बिहार से, अब क्यों शर्माएगा आप लोगों को?
अब हम लोग जब हमारे अब तो शर्माएंगे, हमारे बिहार के मुख्यमंत्री इतने गंदे शब्दों का संबोधन कर रहे हैं, मर्यादा की सारी सीमाओं को उन्होंने पार कर दिया, शर्मसार कर दिया।
क्यों शर्माइएगा? हाँ। हाँ। हाँ।
ऐसा कोई शब्द नहीं बचा कि अब इतने गंदे शब्द को बोलने के बाद कोई गंदा शब्द बच गया हो।
हाँ। हाँ। हम्म।
उन्होंने महिला पुरुष के जो एक मतलब कहा जाता है कि एक उसको क्या बोलते हैं, एक नहीं, एक मर्यादा, एक रिलेशन जो होता है उसको उन्होंने इतने गंदे तरीका से ओपन कर दिए।
वो तो जागरूक करने का काम कर रहे हैं मैडम। हाँ।
हम लोग सबको पता है कि हमारे माता पिता ने मुझे जन्म दिया, हमारे माता पिता हम लोग का शादी करते हैं, उसके बाद उन्हें भी पता है कि हमारे आने वाली पीढ़ियां आएगी, लेकिन आज तक हमारे माता पिता ने भी कभी ऐसे गंदे शब्दों का संबोधन हम लोग को, आज हम लोग, हमारी भी उम्र करीब बयालीस साल हो गई है, आज तक इतने गंदे शब्दों का संबोधन हमने किसी से नहीं सुना है।
हाँ। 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 अब तो वो बोल दिया, अब क्या चाहती हैं आप लोग?
रोड चलते अगर कोई गुंडा अगर इस तरह का बात कर दे तो हम लोग अपना चप्पल निकाल के उसको मारे हैं।
हाँ। हाँ।
और आज हमारे बिहार के मुख्यमंत्री विधानसभा में इतने गंदे शब्दों का संबोधन किए हैं तो कहीं ना कहीं उनके पद और उनकी गरिमा को देखकर सिर्फ हम लोग मीडिया के सामने ये शब्द बोल रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
अगर वो आम व्यक्ति होते और हम लोग के सामने ऐसे शब्दों का संबोधन करते तो अभी उनके चेहरे पर चप्पल क्या, उनकी हालत ऐसी खराब हो जाती कि उन्हें पता चलता कि बिहार की औरतें कमजोर नहीं है, आज भी बिहार की बेटियां झांसी की रानी से कम नहीं है।
हाँ। हाँ। nitish kumar को चप्पल मारिएगा। हम्म।
अगर वो अपने गद, गद्दी और अपने गरिमा को इस तरह से खोएंगे तो बिहार की औरतें, चाहे पूरे देश की औरतें, कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। हम लोग mahila vikas manch के माध्यम से उनसे निवेदन करते हैं, आज भी सिर्फ उनके पद को देखते हुए, अब उनके लिए हमारे दिल में कोई इज्जत नहीं है, कोई सम्मान नहीं है, बस उनके पद का सम्मान है।
उनको माफी मांगनी पड़ेगी।
और हम लोग बिल्कुल उनसे कहते हैं कि आप माफी मांग लीजिए सर, नहीं तो आपके लिए इतना गंदा आप शब्द बोल दिए हैं कि हमको नहीं लगता है कि अब आप सोच रहे हैं कि इतना गंदा शब्द बोल के हमको वोट मिल जाएगा, वो आपको मिलने वाली नहीं है, बिल्कुल नहीं।
वोट नहीं दीजिएगा nitish kumar को। विकास मंच के तमाम सदस्य जो है कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री nitish kumar को माफी मांगना चाहिए और वो कोई अगर आम सदस्य होते, कोई आम आदमी होते, बिहार के कोई आम नागरिक होते तो उन्हें चप्पल से मारते, उनका मुंह चप्पल से लाल कर देते। वीना मानवी जी, एक सवाल मेरे मन में कचोटता है, लोग कह रहे हैं, कमेंट में मैंने बहुत सारे लोगों का ये देखा है कि कह रहे हैं कि अगर खान सर कोई भी चीज को सरल तरीके से पढ़ाते हैं तो बहुत बढ़िया, ग्लोबल के बेस्ट टीचर है nitish kumar ji.
अरे क्या खान सर की बात कर रहे हो यार, ऐसे इस लेवल पे आके तो नहीं खान सर पढ़ाते हैं जिस लेवल पे ये अपना एनआईटी इंजीनियर बोल रहे हैं, एनआईटी कॉलेज के पढ़े हुए इंजीनियर साहब जो।
nitish kumar ji नॉर्मल शब्दों में अगर बात करते हैं। हाँ हाँ, एनआईटी के प्रोडक्ट तो, प्रोडक्ट तो है ही वो।
अरे भाई पढ़ के गए नहीं पढ़ के गए, अब तो विचार प्रश्न चिन्ह बना ना। आज पढ़ा लिखा व्यक्ति इतना घटिया शब्द का इस्तेमाल नहीं कर सकता।
हाँ, बिहार के सभी लोग पढ़े लिखे तो नहीं ना, लेकिन वो पूरे बिहार के मुख्यमंत्री है तो कर ही दिए तो क्या दिक्कत है?
अरे बुढ़ापा में सठिया जाता है रे भाई
अरे तभी तो
हाँ
इंसान, क्यों नहीं समझते हो?
दिक्कत है।
हाँ,
अभी उम्र हो गया है, ये हो गया, बुढ़ापा में लोग सठिया जाते हैं।
हम्म
और जब विनाश काले विपरीत बुद्धि, यही विनाश काल जो है ना विपरीत बुद्धि उनको किया है,
हम्म
दे दिया
संकेत है ये, ये संकेत है कि इस बार आपने दुर्गा रूपी, सरस्वती रूपी, आ, काली रूपी महिलाओं पे आपने हाथ रख दिया उनके चरित्र पे, क्योंकि बच्चे जो हैं सिर्फ महिलाएं पैदा नहीं करती हैं, बच्चे पुरुष भी पैदा करते हैं।
अच्छा, हम्म, हाँ,
अगर आपकी मानसिकता अच्छी होती तो आप उदाहरण में पुरुष और लड़कों का चर्चा करते, ना कि महिलाओं की चर्चा करते।
पुरुष के देते हैं।
आप कह रहे हैं उनका विनाश काल चल रहा है, लेकिन लोग तो कह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री के
अरे
अरे
उम्मीदवार हैं।
यही नहीं बनेंगे,
बनने दो ना, जब बनेंगे तो देखा जाएगा क्या
हाँ,
नहीं बनेंगे।
करने का है।
क्यों नहीं बनेंगे?
इस तरह की भाषा इस्तेमाल करके देश की महिलाएं बेवकूफ नहीं हैं,
हम्म हम्म,
कोई नहीं बेवकूफ है आज के दिन में।
कभी भी कोई नहीं देगी।
महिलाओं के लिए इतना कुछ कर दिया, अगर दो शब्द बोल दिए तो आप लोग पूरा मिट्टी पुलित कर दिए।
देखिए यही नहीं नहीं यही महिला क्या बात कर दिए, दो शब्द
क्या दो शब्द बोल दिए यार,
हाँ
नहीं है पूरा कपड़ा
ये दो शब्द है,
हाँ
उतार दिए, चरित्र हनन किए, इसको मानसिक
ये मानसिक बलात्कार किया है उन्होंने।
हाँ
बलात्कार है, इसको दो शब्द नहीं बोल सकते हैं।
हम कपड़े के पीछे नंगे हैं तो क्या नीतीश जी के कहने पे अब रोड पे नंगा चले हम?
हाँ
हाँ, ये महिलाओं पे इस तरह की भाषा, ये दो शब्द बहुत कटु शब्द है,
हाँ, क्या बात कर रहे हो, दो शब्द बोल दिए।
हाँ,
उनको आगे आके माफी मांगनी चाहिए।
अगर माफी नहीं मांगेंगे तो क्या कुछ कीजिएगा?
हम सारी महिलाएं सड़क पे आएंगे,
एजुकेशन का
हाँ
एजिटेशन करेंगे, और एक नहीं जितनी महिला संगठन है, हर एक कॉलेजेस की, हर अब यही बोलते हैं हम नारी निकलेंगे,
अरे कॉलेज गर्ल का क्या हाल होगा
जी,
उनको निकालेंगे और बोलेंगे बोलो, सब जो सब लोग कमेंट मारेगा।
सोचे हो? आज कॉलेज गर्ल जो हम हम लोग को कोई नहीं छेड़ेगा, लेकिन कॉलेज की लड़कियों पे अंदर डाले तनी ई कर, अरे भाई आपने एक, क्या बक दिया आपने, आपको
हाँ हाँ
अच्छा,
समझ में आता है?
सही बात है।
हाँ,
आप जितनी लड़कियां हमारी सबकी इज्जत दांव पे लगा दिया अपने बेटियों के।
हाँ सब लड़के अब ऐसा कमेंट मारेंगे।
इनके वक्तव्य से आपको लगता है कि कॉलेज गर्ल्स को प्रॉब्लम होगा?
देखिए नीतीश जी बोल,
बिल्कुल होगा
अरे प्रॉब्लम नहीं
हाँ
ये।
होगा, उनका शोषण होगा अब ये।
ये कटाक्ष शोषण होगा।
कॉलेज गर्ल ही नहीं, कॉलेज गर्ल ही नहीं, पूरे बिहार से लेके भारत देश में उन्होंने इतने गंदे शब्द को उन्होंने आज बो दिया है कि इसके बाद कोई भी गंदा शब्द बोलने के पहले सकुचाएगा नहीं और वो यही सोचेगा कि जब बिहार के सीएम इतना गंदा शब्द बोल के गद्दी पर बैठा हुआ है तो फिर
शोषण होगा ये। स्लम एरिया। रीना जी सुनिए स्लम एरिया। हम्म जन्म दिया है जन्म दिया है। हिचक हिचक ही नहीं रहेगी। तो हम क्यों नहीं?
तो हम करेंगे तो क्या होगा?
हम लोग बोले तो क्या गलती की है।
क्या गलत?
इसलिए उन्हें अपनी गलती के लिए तो माफी मांगना होगा और इससे ज्यादा हम लोग अभी विशेष नहीं कुछ आपको बता पाएंगे। अगर वो नहीं माफी मांगे तो फिर mahila vikas manch क्या करेगी वो वो देखेंगे।
सब देखेंगे क्या।
चलिए ठीक है, मुख्यमंत्री जी के शब्दों पे और mahila vikas manch के सदस्यों के विचारों पे, इन तमाम मुद्दों पे आप क्या कुछ सोचते हैं कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।